जै हिंद जै भारत मैं जस्वंत पवार्द दोस्तों हम खड़ें नहरु कॉलिज के सामने और देखिए कुछ छात्र मुद्दों को लेकर और नहरु कॉलिज में जो चल रही है राजिनिती उसको लेकर हम अपनी बात रखना चाते हैं राय रखना चाते हैं दोस्तों देखिए नहरु कॉलिज के अंदर कुछ दिनों से जो है एक ओच्छी और गंदी राजिती चल रही है के पहले एडविशन के नाम पर जो बदनाम किया गया है कॉलिज को पहली बात तो जो एडविशन है वो बिल्कुल फेयर हो रहे हैं दूसरी बात जो एक हमारा फेस्टिवल है जो तीज है वो पूरे धूमदाम से आज नहरु कॉलिज के अंदर मनाया गया और सभी जो फेस्टियर के चात्रे उन्होंने भाग लिया देखिए बड़े हरसोल लास के साथ मनाया गया तो यह अच्छी बात है लेकिन कुछ लोग इसको भी नेगिटिव ल होगा जो बहने हमारी एडविशन के विगर रह जाती है उनको पता नहीं कितनी बहनों का एडविशन होगा तो असली मुद्दा है कि 20% सीट बढ़नी चाहिए दूसरा मुद्दा है कि जो नहरु कॉलिज की बिल्डिंग है दो साल डिले मतलब डेड से लेके एक साल तक डि अगरा नहीं के अंदर जो भी काम चल रहा है बहुत अच्छा चल रहा है और देखें जो वानिया प्रैंसिपल रूची का खुलनर आई है वो लग रही है उनको एक महिना हुआ है वह अपने बेस पर लग रही है समझ रही है समस्याओं को हमने उनको ग्यापन भी दिया है क गालेज की समस्याओं को तो वो अपने पेस पर उनको समाधान करने की कोशिश है उनकी लेकिन कॉल्यूल इंदर एक ऐसा महौल बनाया जा रहा है अपनी परस्नल मैं कहुं परसनल रंजिस के कारण या परसनल राजीती के कारण के पूरे कॉलिज को टाक पर रखा जा रहा है उसकी इज्जत को टाक पर रखा जा रहा है जबकि जो नहरू कॉलिज है अपने आप में बहुत बड़े माईने रखता है हर नेता हैं यहां से लिकड़ा है फरिदाबाद का और इस कॉलिज के अंदर तो एडिविशन लेने की जो होड है वो मैं कहूं दिल्ली से लेकर होडल पलवल कोसी बोर्डर तक रहती है चात्रों की पहले एक नमबर कॉलिज है जिसमें एडिविशन के तो कुछ चात्र रह भी जाते हैं क्योंकि इतनी बड़ी तादात नहीं है साथ हजार सिटिंग का कॉलिज है और तक्रीबन लाखों लोग एडिविशन लेना चाते हैं तो सबकी तो पूर्ती नहीं हो सकती और देखे बिल्कुल फेर एडिविशन होते हैं और इसी को लेकर हमारे नहरु कॉलिज के परदान गौरब है वो अपनी बात रखेंगे दरने प्रिंशिपल मौदे के मारदरसन में कॉलेज पर शासन कमेटी के दुवारा एक तम फेर और साप एडिविशन किया रहे हैं ताकि जो भी एक वाइट लाइज मीडिया या फिर मीडिया लाइट माने के लिए ऐसा काम कर रहें उनसा अनुरोद है कॉलेज पर शासन औ उनके साथ मिल करके काम करें ना कि उन अपनी राजनेती का हिस्सा बनाएं जैसे कि आप देखो जैसे हमारी संस्कृती कम होती जा रही है आज कॉलेज से तीज मनिये तो यहां साथ से आठ अज़ार चात्र पढ़ते हैं तो सब को पता चलेगा कि तीज एक तोहार होता है व हमें जितने भी हमारे तोहार हैं उनको बढचड कर बनाना चाहिए और हमें गंदी राजनिती नहीं करनी चाहिए हमें मुद्दो की बात करनी चाहिए हमें अपने कॉलिज के प्रेंसिपल के साथ मिलकर चलना चाहिए और उनके साथ मिलकर कंदे से कंदे मलाकर काम करना चाह पिछले साल मैंने एक लॉबी पकड़वाई थी नहरू कॉलिज के अंदर जो एडवीशन पैसे लेके एडवीशन करती थी देखे कुछ सरार्ती तत्व होते हैं जो लगे रहते हैं और देखिए बिना छात्र नेताओं की शेय के बिगर ये काम नहीं हो सकता कुछ ओछे ऐसे जो पैसे ले तो उनको पुलिस में F.I.R. दर्ज क्यों नहीं करते हैं पकड़वाते क्यों नहीं हैं सिर्फ मेडिया में आके अपनी वावाई लूटना ये अच्छा काम नहीं है दूसरी बात के काम तथ्यों पे करो ओची राजनीती ना करें अगर आपको लगता है किसी नहीं लिए तो उसके खलाफ F.I.R. दर्ज करवाब जैसे युवा अगास संगठन ने पिछले साल करवाई थी तो मेरा अनरोध है और देखिए जो टीचर है वो बिलकुल फेर एडविशन करते हैं आप उन पर एडविशन के नाम पर जो दबाब बनाते हो ये गलत राज युवा अगास संगठन इसका ब्रोध करता है और ऐसे बिलकुल नहीं होगा और युवा अगास संगठन पूरे जो पूरा स्टाफ है नहरू कॉलिज को जितने भी टीचर है वो बहुत अच्छा काम कर रहे है चाए वो बच्चे पढ़ाने का काम हो चाए एडविशन को ब तेरा अन्रोध भी है किसी छात्र ने ताके वो दबाब में ना आए वो अपना जो अपना एमडू की गाइडलाइन्स है उनके अधार पर एडविशन करें जैहिंद जैभारत